Hello friends, welcome to my knitting channel. मैं प्रमिला शर्मा आज आप लोगों के लिए एक डेढ़ से तीन साल के बच्चे के लिए एक अप टू डाउन स्वेटर लेके आई हूँ, जो गले से बनेगा और ये मैं डबल कलर में बनाऊँगी। ये मेरा देखिए एक ये येलो कलर है और इसी के साथ एक वाइट कलर मिला के तब बनाऊँगी। तो इसे बनाने के लिए देखिए पहले मैंने यहाँ पे यहाँ पे ये ऊपर गला जैसे गले का बॉर्डर बनाना है तो इसलिए मैंने यहाँ पे देखिए दस नंबर की सिलाई ली है। तो यहाँ पे जो गले का बॉर्डर बनेगा ये दस नंबर की सिलाई से बना रही हूँ, फिर इसके बाद मैं इसमें नौ नंबर की सिलाई लगाऊँगी। तो इसको बनाने के लिए फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने फिफ्टी सेवन फंदे ले लिए हैं और डिज़ाइनर फंदे डाल लिए हैं। फिर अब इसके बाद से यहाँ पे मेरे को चार सिलाई, चार सिलाइयाँ जो है तो बनाना है। अभी एक बात और बता देती हूँ फ्रेंड्स, ये मैं थ्री प्लाई की वूल से बना रही हूँ, ओसवाल कंपनी का है ये वूल थ्री प्लाई की, जिसमें तीन तार अलग अलग होते हैं, ठीक है। तो ये जो मैंने बना, बच्चे के लिए बना रही हूँ तो ये फिफ्टी सेवन फंदे यहाँ पे मैंने ले लिए हैं अभी, ठीक है। तो अब देखिए इसमें चार सिलाइयाँ हमें बनाना है, तो इस तरीके से हमें स्टार्ट करना है। देखिए ये हमारा फंदे डालने के बाद से हमारा ये पहली सिलाई है सीधी साइड से। तो ये देखिए इस तरीके से स्टार्ट करेंगे, इस तरीके से उल्टा उल्टा हमें बना के कंप्लीट करना है चार सिलाइयाँ। इसी तरीके से उल्टा उल्टा बनाते हुए मैं ये पहली सिलाई सीधी साइड से, दूसरी सिलाई उल्टी साइड से, तीसरी सिलाई सीधी साइड से पूरी इसी तरीके से उल्टी उल्टी अपने तरफ धागा करके और इसी तरीके से उल्टा उल्टा बनाना है। और चौथी सिलाई भी उल्टी साइड से पूरा उल्टा उल्टा बना के कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ, क्योंकि ये नॉर्मल उल्टा उल्टा ही बनाना है। तो इस स्टार्ट करना मैंने आपको दिखा दिया है, तो अब इसी तरीके से बनाते हुए जाना है, सीधी साइड से भी और उल्टी साइड से भी। टोटल चार सिलाइयाँ हमें बना के कंप्लीट करना है। तो मैं ये इसकी चार सिलाइयाँ बना लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ फ्रेंड्स। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हम चौथी सिलाई में हैं उल्टी साइड में, और यहाँ पे हमें ना अब एक इसका जो है तो बटन होल बनाना है। तो बटन होल कैसे बनाएंगे, तीन फंदे हमने बना लिए हैं उल्टा उल्टा। अब ये देखिए इस तरीके से सिलाई में लपेट देंगे, एक जाली दे देंगे और आगे जब बनाएंगे दो फंदे का एक कर देंगे यहाँ पे। तो जो जाली से यहाँ पे फंदा बढ़ा था तो वो यहाँ पे हमने दो का एक कर दिया, तो ये हमारा फंदे बराबर हो गए, ठीक है। अब यहाँ पे इस साइड और इस साइड तो हमारे बटन पट्टी के फंदे होंगे, सात फंदे इधर सात फंदे इधर। तो देखिए तीन फंदे यहाँ पे मैंने बनाने के बाद और यहाँ पे जाली डाल के यहाँ पे बटन होल बना दिया है। तो देखिए अब कितने फंदे हो गए, एक दो तीन चार पाँच छः और एक और हो जाएगा। तो सात फंदे इस साइड से और सात फंदे उस साइड से, तो ये हमारा बटन पट्टी का हो जाएगा, ठीक है। तो अभी मैं अभी उल्टी सिलाई इसका जो बना रही हूँ चौथी सिलाई, इसको पूरा बना लेती हूँ। फिर इसके बाद जो है तो हमारे इसमें ना फंदे बढ़ा, बढ़ाने हैं यहाँ पे। तो अगली सिलाई में फंदे कैसे बढ़ाना है वो मैं आपको बन, बना के दिखाती हूँ। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे अब इसकी हम पांचवी सिलाई और सीधी साइड में आ गए। तो पहला फंदा इस तरीके से उतार लेंगे और छः फंदे और उल्टे उल्टे बना देंगे। दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, हमें ना अपना ये जो हमारे पार्ट हैं इनको डिवाइड करना है। ये जैसे मैंने बताया आपको कि अप टू डाउन स्वेटर है, तो इस यहीं से अब हमारे पार्ट डिवाइड होने लगेंगे, फ्रंट बाजू के और हमारा बैक पार्ट, ठीक है। तो जो सात फंदे बटन पट्टी के हैं इधर और इधर, उसके बाद जो है तो पांच फंदे अभी हम इसमें से जो फंदे फिफ्टी सेवन फंदे हैं जो इसमें, तो उसमें हम डिवाइड कर रहे हैं। तो हमारा आ, आ, इतना पांच फंदे हमारे फ्रंट के आएंगे, इसी में पाँच, इन्हीं पांच फंदों के बीच में एक फंदा हमें अपना बढ़ाना है। तो देखिए ये तो सात फंदे हमारे बटन पट्टी के हो गए। अब देखिए एक, दो, तीन, चार, चार फंदे बना लेंगे। फिर उसके बाद देखिए इस तरीके से हम अपना फंदा बढ़ाएंगे। ये जो नीचे हमारा ये लूप है, ये देखिए इसको भी हम ऐसे सिलाई में लेके और एक बना लेंगे। तो चार फंदे के बाद ये हमारा एक फंदा बढ़ा लिया, तीन फंदे और उल्टे बना लेंगे, एक, दो फंदे और बना लेंगे, दो, ठीक है। तो अब ये देखिए इसके बाद से हमारे छः फंदे हो गए यहाँ पे, ठीक है। पांच फंदे में से हमें बढ़ाना था, तो यहाँ पे ये देखिए अब हमारे छः फंदे हो गए यहाँ, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। बढ़ाने के बाद से हमारे छः फंदे हो गए। अब यहाँ पे हमारे जो बाजू के फंदे हैं वो हमारे सात फंदे हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे फिर से देखिए बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार फंदे बुन लिया हमने यहाँ पे। अब यहाँ पे इस तरीके से लूप उठाएंगे ऐसे और यहाँ पे बना लेंगे। एक फंदा यहाँ पे बढ़ गया, तीन फंदे और बनाने हैं, तीन, तो ये बाजू के हो गए, ठीक है। टोटल यहाँ से लेके यहाँ तक हमने दो फंदे बढ़ा लिए, ठीक है। अब ये हमारे पंद्रह फंदे बी, बीच में जो है तो ये हमारे बैक साइड के हैं, ठीक है। यहाँ पे तो यहाँ पे पहले हम पांच फंदे बना लेंगे या छः फंदे बना लीजिए, छः बना लीजिए, सात बना लीजिए, कोई ज़रूरी नहीं है कि पाँच ही बनाने हैं या चार ही बनाने हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने पांच फंदे बना लिए हैं, उसके बाद छः फंदे बना लिए हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पे एक लूप उठा के यहाँ पे फंदा बढ़ा लिया। अब आगे के फंदे बनाती हूँ।
छः फंदे फिर से बना लिए और फिर देखिए यहाँ पे, ये देखिए इस तरीके से बढ़ा लिए यहाँ पे फंदे, ठीक है। तो टोटल यहाँ पे हमें दो फंदे बढ़ाने थे तो दोनों फंदे बढ़ गए हैं। तो फ्रेंड्स इसी तरीके से आगे की भी अब यहाँ पे हमारे बैक पार्ट के हो गए दो फंदे जो हमने बढ़ाए तो उससे हमारे सत्रह फंदे हो गए, ठीक है। तो इसी तरीके से जैसे इधर हमने बटन पट्टी से पहले जो पांच फंदे फ्रंट के थे वहाँ पे और सात फंदे जो बाजू के थे तो जैसे बढ़ाए हैं वैसे ही यहाँ पे भी हमें अपना बढ़ा के कंप्लीट करना है, ठीक है। तो मैं ये बना लेती हूँ, उल्टी सिलाई पूरी उल्टी उल्टी बनेगी तो वो भी बना लेती हूँ, फिर आपको सीधी सिलाई दिखाती हूँ, ठीक है। तो फंदे इसी तरीके से बढ़ाने हैं, जैसे सात फंदे हैं तो चार फंदे आप बना लीजिए या तीन फंदे बना लीजिए, फिर ऐसे लूप उठा के आप फंदा बढ़ा लीजिए। तो मैं ये कर लेती हूँ कंप्लीट, फिर आपको दिखाती हूँ। तो फ्रेंड्स ये देखिए यहाँ पे मैंने उल्टी साइड भी बना के कंप्लीट कर ली है। अब यहाँ पे ये देखिए कि यहाँ पे हमारी उल्टी उल्टी जो लाइनें बनी है तो एक दो तीन टोटल हमने यहाँ पे छः सिलाई पूरी उल्टी उल्टी बनाई है, सीधी और उल्टी मिला के छः सिलाई, जिसमें से चौथी सिलाई उल्टी साइड से हमारा यहाँ पे देखिए एक बटन होल हमने बनाया है। फिर उसके बाद से जो पांचवी सिलाई सीधी साइड से आई है उसमें हमने फंदे बढ़ाए हैं, ठीक है। फंदे बढ़ाने के बाद से उल्टी सिलाई पूरी छठी उल्टी सिलाई पूरी कंप्लीट कर ली। अब सातवीं सिलाई यहाँ पे अब हम अपने फंदे पूरे डिवाइड कर लेंगे। तो बॉर्डर अब यहाँ पे हमारा बन के कंप्लीट हो गया है। अब यहाँ से मैं देखिए नौ नंबर की सिलाई यहाँ पे लगाऊंगी, ठीक है। नौ नंबर की सिलाई यहाँ से लगाना स्टार्ट करूँगी। तो देखिए पहला फंदा हम उतार रहे हैं, लेकिन जब उल्टी साइड में बुनाई करते हैं तो इसको सीधा बुनते हैं तभी यहाँ पे उतारते हैं। तो देखिए इस तरीके की हमारी बटन पट्टी एकदम इस तरीके से बनती हुई चली जाएगी, सीधी सीधी सी, ठीक है। बहुत अच्छा लगेगा ये बन के। तो देखिए पहला फंदा हम इस तरीके से उतार लेंगे और अब देखिए यहाँ पे इसको उतारे वाले फंदे को भी मिला के सात फंदे बटन पट्टी के बना लेंगे। तो ये उल्टे उल्टे बनाएंगे, ठीक है। छः फंदे, दो तीन हो गए, ये उतारा जो फंदा ये भी और दो फंदे ये, तो तीन हो गए, चार पाँच छः और ये सात, सात फंदे ये हमारे बटन पट्टी के हो गए, ठीक है। अब ये देखिए धागे को पीछे की तरफ करेंगे और यहाँ पे पहले हमारे पांच फंदे जो हम, मैंने बताया था अब वो छः हो गए हैं फंदे बढ़ने के बाद। देखिए एक दो तीन चार पाँच और ये छः, छः फंदे के बाद देखिए धागा अपनी तरफ लाके ये छः फंदे हमने देखे बटन पट्टी के बाद से ये छः फंदे सीधे सीधे बनाए हैं। अब इसके बाद से धागा अपनी तरफ लाके यहाँ पे एक फंदे में हम जाली डाल देंगे इस तरीके से, ठीक है। जाली डल गई, धागा अपनी तरफ करेंगे और अब यहाँ पे देखिए इस फंदे में फिर से हमें जाली डालना है, लेकिन हम आगे के फंदे के लिए इसे गिनेंगे। तो देखिए एक जाली डालते हुए एक दो तीन चार पाँच छः, पहले यहाँ पे हमारे सात सात फंदे थे, अब फंदा हमने बढ़ाया तो यहाँ पे अब आठ फंदे हो गए, ठीक है। ये देखिए आठ हो गए। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे फिर से हमें आठ फंदे ये हो गए हमारे। इसके बाद से फिर से हमें यहाँ पे आगे जाली डालना है। तो ये वाली जाली जो पहली जाली डालेंगे इसको हम काउंट नहीं करते हैं। फिर अगली बार से जब दोबारा से हमें जाली डालना है, धागा अपनी तरफ करके सीधा बनाते हुए यहाँ पे एक जाली जब डालेंगे तो इसको अब हम काउंट करेंगे। तो एक हो गया, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह। सत्रह, पहले हमारे यहाँ पे पंद्रह फंदे थे, अब हमारे यहाँ पे सत्रह फंदे हो गए हैं। तो सत्रह फंदे बनाने के बाद से अब यहाँ पे फिर से एक जाली डलेगी, ठीक है। धागा अपनी तरफ किया और ये जाली डाल दी, फिर से धागा अपनी तरफ करेंगे। अब यहाँ पे जो जाली डाल के बनाएंगे ना आगे, इसको अब हम काउंट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे भी पहले हमारे सात फंदे थे, अब हमारे आठ फंदे होंगे, ठीक है। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और एक ये आठ फंदे। आठ फंदे हो गए। धागा अपनी तरफ करके एक जाली यहाँ पे हम बना देंगे इस तरीके से। आगे फिर से देखिए यहाँ पे एक जाली और डालेंगे, लेकिन अब इसको काउंट करेंगे, ठीक है। ये जाली डाल दी यहाँ पे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। छः फंदे यहाँ पे हमारे कंप्लीट हो गए फिर से, ठीक है। अब आगे देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। अब ये हमारे देखिए धागा अपनी तरफ करके ये हमारे सात फंदे बटन पट्टी के हैं। दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये देखिए धागा पीछे की तरफ करेंगे और इसको ऐसे हम सीधा बना देंगे। तो ये देखिए इस तरीके से हमारी ये सीधी सीधी बन के आ रही, इससे हमारी बटन पट्टी बहुत बढ़िया बनेगी। और जब उल्टी साइड में आते हैं तो ये देखिए यहाँ पे फिर से इस फंदे को अब हम उतार लेंगे ऐसे। उतारने के बाद से पूरा अब उल्टी साइड में हर बार की इसकी उल्टी सिलाई पूरी हमारी इसी तरीके से उल्टी उल्टी बनेगी। तो ये अब हमारा जो ये सिलाई है तो ये हमारी सातवीं सीधी साइड की होगी और आठवीं ये उल्टी साइड से बन रही है। तो इसको पूरा उल्टा उल्टा बना के कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो इसको बना लेती हूँ, फिर इसकी नौवीं सिलाई सीधी साइड से एक बार फिर से आपको दिखाऊंगी मैं।
फ्रेंड्स देखिए फिर से अब हम सीधी साइड में आ गए हैं। डिज़ाइन ये जो हम बना रहे हैं इसकी ये नौवीं सिलाई है। तो ये देखिए सात फंदे बटन पट्टी के इसी तरीके से हम बना लेंगे अपने, ठीक है, उल्टे उल्टे बना लेंगे ऐसे। अभी देखिए धागा पीछे की तरफ करके अब जाली से हमारे फंदे बढ़ते जाएंगे। जाली के ऊपर ही जाली डालनी है हमें। ये देखिए ये जाली से बढ़ा हुआ फंदा है, इसको भी हम इस तरीके से सीधा बना लेंगे। तो ये बटन पट्टी के बाद से एक दो तीन और ये सात, तीन दूनी छः और एक सात, तो एक दो तीन चार पाँच छः। पहले जब हमने जाली डाली थी यहाँ पे तो ये हमारा छः था, छः फंदे थे यहाँ पे। अब ये जाली से ये फंदा हमारा बढ़ गया है तो ये हमारा सातवां फंदा हो गया। और अब इस एक बार यहाँ पे जाली बनाएंगे, ये जो एकदम सीधा बना हुआ है जाली के ऊपर, इसी के ऊपर, और दूसरी जाली यहाँ पे बनाएंगे, ठीक है। तो इसी तरीके से जो इस साइड हम बनाएंगे तो उससे इधर का फंदा बढ़ेगा, जो इस इधर जाली देंगे उससे इस साइड का फंदा बढ़ेगा, ठीक है। ऐसे ही करके हमारी जाली से फंदे बढ़ते जाएंगे। तो देखिए इस तरीके से हमें बनाना है। एक जाली यहाँ पे बना दी और एक जाली यहाँ पे बना दी ऐसे। और आगे अब इसी तरीके से हमें जाली के ऊपर जाली बनाते हुए अपना ये पूरा कंप्लीट। अब इसी जाली से हमारे फंदे बढ़ते जाएंगे। यही जो जाली जहाँ जहाँ पे भी जाली डली हुई है तो इसी तरीके से जाली के ऊपर जाली डालेंगे ना तो हमारे फंदे बढ़ते जाएंगे। तो अब यहाँ पे आप देखिए, ये समझिए आप यहाँ पे कि ये देखिए जो बटन पट्टी के बाद ये जो यहाँ पे फंदे बढ़ेंगे ये हमारे फ्रंट का है, ठीक है। और उसके बाद जो इस जाली से लेके इस जाली तक के जो फंदे बढ़ेंगे ये हमारे बाजू का है, ठीक। फिर इस जाली के बाद से यहाँ पे जो हमारी बैक पार्ट में हमारी जो मतलब इस जाली से लेके यहाँ तक का जो है तो ये हमारा बैक साइड का है, बैक साइड के फंदे बढ़ेंगे। फिर देखिए इस जाली से लेके यहाँ पे इस जाली से लेके और यहाँ तक जो बढ़ेंगे ये हमारे फिर से बाजू के होंगे। और यहाँ से लेके और बटन पट्टी के साइड इधर जो फंदे हैं ये जो बढ़ेंगे ये हमारे फ्रंट के होंगे, ठीक है। तो टोटल यहाँ पे हमारी काउंट करेंगे तो एक दो तीन चार जाली डली हुई है। तो चार जाली में हमारी दोनों साइड से जाली डल रही है, अकेली एक जाली नहीं है। देखिए दो बार हम यहाँ पे जाली डाल रहे हैं, एक इधर और एक इस साइड। तो ये तो दो दो मतलब फंदे हमारे हर बार बढ़ेंगे, यानी कि टोटल हमारे फंदे दो दो चार और दो दो चार आठ फंदे हर बार की हमारी सीधी साइड की सिलाई में बढ़ेंगे इसमें, ठीक है। तो इसी तरीके से बनाना है। और जैसे मैंने आपको पहले बताया था कि ये मैं डबल कलर का बनाऊंगी, तो अब इसमें चार जालियां बनाने के बाद से जब इसमें देखिए एक और ये दूसरी जाली डाल दी, जब अभी दो बार और इसी तरीके से रिपीट करने के बाद फिर मैं यहाँ पे अपना नेक्स्ट कलर लगाऊंगी, ठीक है। तो वो भी मैं आपको लगा के दिखाती हूँ। तो जब तक मैं इस इस सिलाई को कंप्लीट कर लेती हूँ और फिर आपको आगे दिखाती हूँ कि कैसे बनाना है फिर आगे, ठीक है। इसी तरीके से देखिए और आगे थोड़ा सा एक बार एक बार की जाली और दिखा दूँ आपको।
सारे फंदे ऐसे ही सीधे सीधे बनेंगे। और मैंने ये उल्टी उल्टी जो बनाई है ना, उसके बाद से मैंने जब सीधा बनाना स्टार्ट किया है, ये जो पार्ट डिवाइड किए हैं, तभी से मैंने नौ नंबर की सिलाई इसमें लगा ली है। ये देखिए, जैसे यहाँ पे ये जाली से बढ़ा हुआ फंदा हमने सीधा बना दिया और इसी जाली के ऊपर एक बार हम फिर से जाली बना देंगे ऐसे, और दूसरी जाली यहाँ पे। तो हर बार हमारे दो फंदे बढ़ रहे हैं ना, तो इसको बना लेती हूँ, उल्टी सिलाई भी कंप्लीट करती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे तीन जालियाँ इससे येलो कलर से बना ली है, ठीक है। अब यहाँ पे मैं अपना नेक्स्ट कलर ज्वाइंट कर ली हूँ, जो मैंने आपको बोला था कि इसमें मैं दो कलर से बनाऊँगी। तो देखिए यहाँ पे अब ये हम दूसरा कलर अपना लगा लिए हैं। यहाँ पे इस तरीके से इस ऊन में हमने बांध लिया है। और अब देखिए ये हमारा बनेगा, उल्टी साइड से अटैच कर लिया है। अब ये हमारी डिज़ाइन की ये येलो वाला धागा यहीं पे छोड़ देंगे। डिज़ाइन की ये अब हमारी ग्यारह दसवीं सिलाई है उल्टी साइड से, ठीक है, इस तरीके से। तो वाइट कलर से जैसे मैंने इसे येलो से मैंने तीन जालियाँ दी हैं और मैं इसमें वाइट कलर से दो ही जालियाँ दूंगी, ठीक है। दो जाली हमारी इससे बनेगी। और ये जो गांठ का ये जो धागा था वो मैं साथ के साथ ऐसे ही इसमें दबा रही हूँ ताकि ये हमारी फिनिशिंग अच्छे से रहे। तो इस तरीके से देखिए उल्टी साइड से मैंने ये लगा लिया है अपना नेक्स्ट कलर। और इसी तरीके से आगे मेरे को अपना ये बना के कंप्लीट करना है। तीन बार हम जो जाली बनाएंगे, यानी येलो कलर से हम टोटल छः सिलाई बनाएंगे उल्टी सीधी की मिला के, और वाइट वाले कलर से हम अपनी चार सिलाइयाँ टोटल बनाएंगे उल्टी सीधी मिला के, ठीक है। तो इस तरीके से बना के कंप्लीट करेंगे। तो अभी मैं ये अब बना लेती हूँ वाइट कलर से, और आपको मैंने समझा दिया है कि पार्ट अब हमारे डिवाइड हो चुके हैं। तो टोटल मैं यहाँ पे पहले दस जालियाँ, यानी कि दस जालियाँ का मतलब मैं ऐसे काउंट करती हूँ कि जैसे देखिए यहाँ पे मैंने इससे तीन, ये येलो कलर से अपने जैसे तीन जालियाँ बना ली, तो ऐसे काउंट करेंगे एक दो तीन, तो इस तरीके से। तो टोटल इसी तरीके से काउंट कर जब मतलब करेंगे तो जब दस जाली हमारी टोटल बन जाए, जब तक बन जाती है, सिर्फ कुछ नहीं करना, जैसा मैंने आपको बताया अभी कि जाली के ऊपर ही हमको जाली बनाना है और जो फंदा बढ़ता जाता है उसको सीधा बनाते जाना है, ठीक है। तो इसी यही करना है सिर्फ, इसके अलावा और हमें पूरा अब इसमें कहीं पे भी कुछ भी नहीं करना, ना कहीं कुछ घटाना है ना ही बढ़ाना है। तो जब तक कि दस जालियाँ नहीं बन जाती हैं जब तक मैं बना लेती हूँ, फिर उसके बाद देखती हूँ कि फंदे अगर जो मेरे को कम लगेंगे तो फिर मैं एक दो जाली और बढ़ाऊंगी, और अगर जो लगा कि नहीं सब ठीक है, फंदे बढ़ाने की ज़रूरत नहीं है, तो फिर मैं नहीं बढ़ाऊंगी। तो दस जाली तक मैं बना लेती हूँ इसे, फिर मैं आपको दिखाती हूँ।
तो फ्रेंड्स ये देखिए मेरी ये ऊपर की पूरी बनके कंप्लीट हो गई है, ये जाली वाला पूरा बनके कंप्लीट हो गया है ऊपर का पोर्शन। तो यहाँ पे मैंने टोटल तेरह जाली डाली है, ठीक है। मैंने यहाँ पे मैंने आपको बताया था कि मैं डबल कलर से बनाऊँगी, तो ये देखिए मैंने यहाँ पे अपना डबल दूसरा कलर लगा लिया था। तो यहाँ मैंने तीन आ, मतलब जो येलो कलर से है, येलो कलर से मैंने छः सिलाइयाँ बनाई हैं और इसकी यानी कि उल्टा सीधा मिला के छः सिलाइयाँ बनाई हैं, ठीक है। फिर उसके बाद जो है तो दो इसका जो वाइट वाला है इसकी मैंने चार सिलाइयाँ बनाई हैं उल्टी उल्टी सीधी मिला के, ठीक है। तो इस तरीके से करते हुए हमारा ये देखिए ये पूरा जो है तो ती छः सिलाई येलो की और डाली है, क्योंकि जब इसमें हम बना रहे हैं तो तीन जाली हमारी आती है, ठीक है, जब येलो वाले से बनाते हैं, और इससे जब बनाते हैं वाइट वाले से तो दो आती है। तो देखिए यहाँ पे तीन, तीन दूनी छः, तीन त्रिका नौ, तीन चौको बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, और येलो की यहाँ पे मैंने दो ही लाइन डाली हुई है, तो उन्नीस बीस जाली हमारी यहाँ पे बन के कंप्लीट हो गई है, ठीक है। तो बीस जाली अब यहाँ पे बन गई है। अब यहाँ से इस पार्ट में, पार्ट वन में मैं इतना ही बताऊंगी। आगे इससे ये देखिए आज इतना आप समझ लीजिए इसमें कि ये देखिए बटन पट्टी से लेके यहाँ तक ये हमारा फ्रंट पार्ट होगा, ये वाला हमारा बाजू का होगा, ये इस जाली से लेके इस जाली तक का बैक पार्ट, और इस जाली से इस जाली तक दूसरी बाजू हो गई, और यहाँ से यहाँ तक फिर से फ्रंट हो गया। यहाँ पे मैंने साथ साथ इसका ये काउंट करके मैंने यहाँ पे इस तरीके से बटन होल बना लिया है सब में, ये देखिए ऐसा, ठीक है। ये यहाँ पे बना एक दो तीन, टोटल चार बटन होल यहाँ पे हमारे बन चुके हैं। तो आज की वीडियो में फ्रेंड्स इतना ही। अगर आपको इसमें कुछ भी समझ में नहीं आता है तो आप प्लीज़ जो है तो कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। और जैसा मैंने आपको बताया कि मैं हमेशा ऑर्डर पे ही मतलब स्वेटर वगैरह बनाती हूँ, तो ये मेरा ऑर्डर का है। तो उन्होंने बोला था गले से स्टार्ट होने वाला स्वेटर बनाने के लिए, इसलिए मैं इसमें बना के आपको बता रही हूँ। तो इसमें कहीं पे भी आपको ऐसा लगा है कि समझ में नहीं आया है तो आप आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि मेरा बताने का तरीका पसंद आया होगा और ये आपको समझ आ गया होगा और कुछ अलग सा आपको ये लगा होगा। तो फ्रेंड्स अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन के साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you.